नन बन चुकी इस सफिया हयातने की शादी बिग बॉस साथ की कंटेस केंट रही सफिया हयातने मंगयतर व्लाद स्टन स्कू से सोमवार को शादी कर ली है लंदन में हुई एस सेरे मनी की कई फोटोज सामने आई है इसमें सोफिया गोल्डन कलर की गाउन पहने नजर आ रही है वहीं व्लाड ने ओफ वाइट कलर की शेरवानी पहन रखी है मार्च की शुरुआत में सोफिया ने सगाई की अनाउन समेंट की थी एक इंटर्वियू में सोफिया ने बताया था कि उनके मंगेतर व्लाड कोई सेलेबरिटी नहीं बलकि रोमानिया बेस्ट इंटीरियर डिजाइनर है सोफिया का प्री वेंजिग फोटो शूट भी काफी वायल हुआ था और वे व्लाड के साथ लिप लॉक करते हुए भी कई फोटो सोफिया शेयर कर चुकी है पिछले साल सोफिया ने किया था नन बनने का एलान सोफिया ने पिछले साल माई में खुलासा किया था कि वे नन बन गई है उन्होंने अपना सिलिकॉन ब्रेस्ट भी रिमूव करवाया था उन्होंने यह भी कहा था कि वे रातों रात नन नहीं बनी है बलकि रिलेशनशिप में प्रताजित होने के कारण आखिर में उन्होंने ऐसा कदम उठाया बकॉल सोफिया जिन्दगी में डरे होने के कारण मेरे अंदर ये बदलाव आया दो साल पहले ही इसकी शुरुवात हो चुकी थी मैं जिस रिष्टे में थी वहां बहुत परिशान थी एक बार तो मैंने खुद को मात डालने की कोशिश की इसके बाद मुझे लगा कि मैं तो एकदम मर चुकी हूँ और फेसे मुझे नई जिन्दगी मिली जब मुझे होश आया तो मुझे लगा कि ये जिन्दगी मुझे केवल गौड ने दी है अब यह उनका गिफ्ट है पहले कहा था ना शादी करेंगी ना सिक्स एक इंटर्व्यू में जब सुफ्या से यह सवाल किया गया कि पिछले साल वे कहती थी कि कभी शादी नहीं करेंगी सिक्स से दूर रहेंगी और भचें भी पैदा नहीं करेंगी फिर इस साल उनका दिल कैसे बदल गया उन्होंने जवाब दिया मेरा दिल नहीं बदला है उस वक्त वह मेरी सच्चाई थी और आज यह मेरी सच्चाई है दूसरे शब्दों में कुछ लोग तब शादी करते हैं जब उन्हें कोई अच्छा लगने लगता है और कुछ लोग इसलिए तलाक लेते हैं इसका मतलब यह है तो नहीं कि जब वे पहले प्यार में पड़े तो जूट बोल रहे थे